Hello everyone, welcome again to learn with dritiman. सभी लोगों को गुड इवनिंग। सभी लोग test देने के लिए आ जाओ। जिन लोगों को सूचना नहीं मिली है तो उन लोगों को भी आप बता दीजिए, शेयर करिए वीडियो ज़्यादा से ज़्यादा। कम्युनिटी पोस्ट भी डाल दिया गया था जिससे कि जिन बच्चों को नोटिफिकेशन नहीं मिलता है तो उनको भी पता लग जाए कि test जो है वो आज ही होने वाला है। तो देखिए, test की सूचना जो है वह आप लोगों को एक या दो बार, दो बार तो अधिकतर दे ही दी जाती है कि test जो है वो होगा और सभी लोग आ जाएं। चैप्टर आपको बता दिए गए थे, चैप्टर 14 और चैप्टर 15 RBSE की बुक्स के अकॉर्डिंग भूगोल का नाइन्थ क्लास का आज test होगा। लास्ट वीडियो जो है वो काफ़ी बच्चों ने बहुत अच्छा रिस्पॉन्स दिया था, जिसमें देखिए नम्रता सैनी के 40 में से 35 आए थे, पूजा राघव के 40 में से 38 आए थे, ठीक है, अंतिम वाला शर्मा के वो 40 में से उनतालीस आए थे। इसके अलावा सबीना खान के तो 40 में से 40 ही आए थे। तो देखिए बच्चों के मार्क्स जो हैं वो काफ़ी अच्छे आते हैं, तो आप लोग बहुत अच्छे से तैयारी करिए। काजल शर्मा के 39 आए थे और इसके अलावा बी हैप्पी है एक, इनके 36 मार्क्स आए थे। अमित महिला के 40 में से 37 आए थे, नीतू कुमारी के उनतालीस आए थे। और इसके अलावा और भी अगर बात करें तो अंजू शेखावत के 40 में से 36 नंबर आए थे। गैरो, गैरोन कुमारी हैं जो, उनके भी 36 आए थे। राजेश राजपूत के उनतालीस आए थे 40 में से। अमनदीप के, इनके भी उनतालीस आए थे। एम बी स्टडीज़ के 40 में से 38, ललिता देवी के भी 38 आए थे। तो देखिए मुकेश पालीवाल के 40 में से 38 और कुसुम शर्मा के 40 में से उनतालीस। काफ़ी बच्चों ने बहुत ही अच्छे तरीके से test जो है वो दिया था। तो अधिकतर बच्चे जो हैं वो रेगुलर बच्चे यहाँ पर जो भी स्टडी करते हैं, जो भी पढ़ाई करते हैं और डेली वीडियो देखते हैं, तो वही बच्चे थे। एक दो बच्चे जो हैं वो बिल्कुल नए थे जिनको नहीं पता है कि यहाँ पर हम RBSE की बुक से ही test लेते हैं। तो आप लोग बहुत अच्छे से तैयारी जो है वो करिए। तो चलिए आज का test जो है स्टार्ट करते हैं। आप लोग तैयार हो गए हैं, पेन कॉपी उठा लीजिए, क्वेश्चन हम पढ़ेंगे और उसके बाद उन चारों ऑप्शन में से सही आंसर जो है वो आप लोगों को लगाना है। तो जिन बच्चों के मैंने नाम नहीं लिए हैं तो उनको भी परेशान नहीं होना है, क्योंकि उनको पता है कि उनके कितने अच्छे मार्क्स आए हैं। लेकिन जो लाइव में test देते हैं तो उनके नाम लेना बहुत ज़रूरी होता है, क्योंकि वो बच्चे जो हैं वो रेगुलर स्टूडेंट हैं और बहुत समय से ही हमारे चैनल से जुड़े हुए हैं और वो पढ़ाई भी बहुत अच्छे से करते हैं, मार्क्स भी बहुत अच्छे से लाते हैं। तो इसका मतलब ये नहीं है कि जो बाद में बच्चे test देते हैं वो नंबर नहीं लाते हैं, लेकिन लाइव test में जो अच्छा लगता है test देने में, वो बाद में थोड़ा कम ही लगता है। तो आप लोग भी टाइम के अकॉर्डिंग जो है वह सभी लोग आ जाया करो test देने के लिए। तो चलिए स्टार्ट करें। क्वेश्चन वन जो सही होगा उनको आप लगाते जाइएगा कि हमारा एक नंबर जो है वो इसमें आ गया है। आज भी हम लगभग फोर्टी क्वेश्चन ही करेंगे। चलिए क्वेश्चन वन है, भारतीय राष्ट्रीय वन नीति के अनुसार भौगोलिक क्षेत्रफल का कितना प्रतिशत भाग वन अनिवार्य है? इकतीस प्रतिशत, छियासठ प्रतिशत, बावन प्रतिशत या तैतीस प्रतिशत। तो देखिए बिल्कुल थोड़ा सा ही समय दिया जाएगा, जैसा कि एग्जाम हॉल में आप बैठे होते हैं उतना टाइम आपको मिलता है। तो फटाफट से सोचिए। तो चलिए यहाँ पर जो राइट आंसर होगा, सभी के आ चुके हैं आंसर। अब जो इसका सही उत्तर है वो क्या है? ऑप्शन नंबर डी। तो लगभग सभी का ही सही है। सभी लोग अपने आप को क्या करेंगे, जैसा कि कहा जाता है एक मार्क्स देंगे और बिल्कुल भी चीटिंग नहीं करनी है। पतझड़ी वन किन प्रकार के, किस प्रकार के वर्षा क्षेत्रों में पाए जाते हैं? 50 से 100 सेंटीमीटर औसत वार्षिक वर्षा, 100 से 200 सेंटीमीटर, 200 सेंटीमीटर से अधिक या 50 सेंटीमीटर से कम औसत वार्षिक वर्षा हो। तो पतझड़ी वन जो है वो कहाँ पर पाए जाएंगे, किस प्रकार के वर्षा क्षेत्रों में पाए जाएंगे? तो आंसर क्या रहेगा? बिल्कुल क्वेश्चन टू का आंसर रहेगा 100 से 200 सेंटीमीटर औसत वार्षिक वर्षा। कम पत्तियों वाले वृक्ष, कांटेदार व छोटे और झाड़ियां किस प्रकार के वनों की विशेषता है? पतझड़ी वन, सदाबहार वन, मरुस्थलीय वन या पर्वतीय वन। तो क्या रहेगा सही आंसर? कम पत्तियां, कांटेदार, छोटे और छोटे वृक्ष और झाड़ियां, ये विशेषता है मरुस्थलीय वन की। तो चलिए, पर्वतीय वनों में अधिक ऊंचे स्थानों में कौन से वृक्ष पाए जाते हैं? ओक, चेस्टनट, यूजेनिया, मिचेलिया, रोडेंड्रोस आदि, देवदार, स्प्रूस, चीड़ आदि, हेरिटीरिया, राइजोफोरा, सोनेरिशिया। तो इन चारों में से बताना है कि पर्वतीय वनों में सबसे अधिक ऊंचे स्थान पर कौन से वृक्ष पाए जाते हैं।
तो देखिए, जो भी पुराने बच्चे हैं, जो कि रेगुलर स्टूडेंट हैं चैनल पर, तो उन लोगों को बोलने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है कि पढ़ाई जो है वो आप लोग बहुत अच्छे से करिएगा, क्योंकि हर बार test जो होते हैं उसमें इनके मार्क्स जो है वो बहुत अच्छे आते हैं। चालीस में से उनतालीस, अड़तीस, सैंतीस, तो ये मार्क्स जो है वो काफ़ी अच्छे मार्क्स हैं, क्योंकि यहीं से आपके प्रश्न जो हैं वो बनते हैं, घुमाकर इन्हीं से प्रश्न आपके पूछ लिए जाएंगे, क्योंकि RBSE की बुक्स जो है वही आपके सिलेबस में लगी हुई है। तो जो नए बच्चे हैं वो भी सुन लीजिए, जो भी बच्चे यहाँ पर test देने आते हैं और जो कि रेगुलर नहीं रहते हैं, तो देखिए RBSE की हम लोगों ने Test Series जो है वो चलाई हुई है यूट्यूब चैनल पर, बिल्कुल स्टार्टिंग से एंड तक, सिक्स से टेन तक की भूगोल, civics और history तीनों ही complete हमने करवाई हुई है। और इसके अलावा rajasthan का इतिहास और संस्कृति अलग से चल रही है, ठीक है। तो आप लोग भी यूट्यूब चैनल पर जुड़िए इस चैनल से, और इस चैनल पर आप लोग सभी वीडियो जो है वो लीजिए। इसके अलावा यदि आपके पास टाइम नहीं है तो आप पीडीएफ जो है वह भी परचेज कर सकते हैं। तो यहाँ आंसर क्या रहेगा? आंसर रहेगा यूजेनिया, मिचेलिया, रोडेंड्रोस आदि। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन फाइव, भारत में पाए जाने वाले प्राणियों की प्रजातियां संपूर्ण विश्व का कितना प्रतिशत है? लगभग तेईस प्रतिशत, तेरह प्रतिशत, इक्कीस प्रतिशत या पंद्रह प्रतिशत। तो कोई भी क्वेश्चन जो है वो आपकी बुक से बाहर नहीं है, ऐसा कोई क्वेश्चन नहीं है जो सर ने आपको नहीं करवाया है। तो सोचिए फटाफट फटाफट से सभी अपने अपने आंसर लगाइए। तो बिल्कुल आंसर आ चुके हैं, आंसर राइट होगा इसका तेरह प्रतिशत। तो जिन लोगों के सही हैं वो लोग देंगे अपने आप को एक मार्क्स, जिनके नहीं हैं वो लोग क्या करेंगे, वहां पर बिल्कुल क्या लगाएंगे, जीरो लगाएंगे कि उन्होंने क्वेश्चन फाइव का आंसर गलत दिया है। क्वेश्चन सिक्स है, हाथी भारत में किन राज्यों में पाए जाते हैं? असम में, कर्नाटक में, केरल में या उपरोक्त सभी। तो जिनके भी गलत होते हैं वो ये ना सोचे, निराश ना हो। आप लोगों के पास अभी टाइम है, आप लोग क्या करिए, प्लेलिस्ट में जाकर यूट्यूब चैनल पर ही वीडियोस को दोबारा देखिए, दोबारा पढ़िए, जिससे कि ये चीज़ें जो है वो सही समय तक आपको याद हो जाएं।
तो यहाँ पर आंसर रहेगा असम, कर्नाटक, केरल, तीनों ही आंसर रहेंगे कि हाथी भारत में असम, कर्नाटक और केरल इन राज्यों में पाए जाते हैं। जंगली गधे किन स्थानों पर पाए जाते हैं? केरल की उष्ण और आर्द्र वनों में, असम के दलदली क्षेत्रों में, कच्छ के रण में या इनमें से कोई नहीं? तो इसका आंसर तो कोई भी गलत नहीं देगा। चलिए, बिल्कुल जिन लोगों ने दिया है answer number C, option C Kutch के रण में, ठीक है। तो वेरी गुड, क्योंकि उन लोगों को याद है, बिल्कुल अच्छे से याद करके आए हैं, इसीलिए याद रहते हैं। क्वेश्चन एट है, गैजल गैजल किसे कहा जाता है? छोटा मृग, जंगली गधा, वृक्ष का प्रकार या संरक्षित गिलहरी का प्रकार। तो अभी तक तो जितने भी चैप्टर आप लोगों ने किए हैं, सिक्स क्लास की complete का test दिया आप लोगों ने, सेवन्थ का complete test दिया, एट्थ का दिया test भूगोल का ही, तो और नाइन्थ क्लास के दो चैप्टर का भी दिया। यहाँ से टफ क्वेश्चन आना स्टार्ट हो जाते हैं, ठीक है। तो टेंथ क्लास जो है वहाँ पर भी काफ़ी हार्ड क्वेश्चन आप लोगों को मिलेंगे, तो बहुत ही बारीकी तरीके से अच्छे से आप लोगों को पढ़ना है। तो गैजल कहा जाता है छोटा मृग, ठीक है, ऑप्शन ए जो है राइट होगा। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन नाइन, बाद में मैं सभी के कमेंट देखकर और फिर देखूँगी कि किसने कितने मार्क्स जो है वो गेन किए हैं। भारत विश्व का एकमात्र देश है जहां घड़ियाल पाए जाते हैं, शेर व बाघ दोनों पाए जाते हैं, उपरोक्त दोनों या इनमें से कोई नहीं। देखिए जिनके गलत होते हैं और जिन्होंने बिल्कुल पढ़ाई की है फिर भी गलत हो रहे हैं, तो यहाँ पर क्या होता है, ऑप्शन जो होते हैं वह भी यहाँ पर भी और एग्जाम में भी ऑप्शन जो होते हैं वही आपके आंसर को गलत करते हैं। तो बहुत ध्यान से ऑप्शन को देखना है, क्योंकि ये सभी ने पढ़ा होगा कि भारत विश्व का एकमात्र देश है जहां पर घड़ियाल पाए जाते हैं, ठीक है। तो ऑप्शन जो है ए घड़ियाल पाए जाते हैं, ऑप्शन बी शेर व बाघ दोनों पाए जाते हैं, तो यहाँ पर सी ऑप्शन जो है वो बिल्कुल सही होगा। Rajasthan में सघन वन आवरण क्षेत्र कितना प्रतिशत है? दस पॉइंट बारह प्रतिशत, तीन पॉइंट एट थ्री प्रतिशत, जीरो पॉइंट जीरो थ्री प्रतिशत, जीरो पॉइंट वन थ्री प्रतिशत।
तो यहाँ पर सही आंसर क्या है देख लीजिए, अपना सही आंसर तीन पॉइंट आठ तीन प्रतिशत। नेक्स्ट है क्वेश्चन इलेवन, मरुस्थल का कल्प वृक्ष किसे कहा जाता है? खैर को, खेजड़ी को, खजूर को या झाड़ियों को? तो आंसर जो रहेगा right answer option number B, मरुस्थल का कल्प वृक्ष खेजड़ी को कहा जाता है। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन ट्वेल्व, मरुस्थलीय क्षेत्रों में पाए जाने वाली दुधारू पशुओं हेतु प्रसिद्ध घास कौन सी है? सेवण, धेवण, धामण या उपरोक्त सभी? तो यहाँ पर जो आंसर रहेगा, यदि आप लोग लगाया है, आप लोगों ने लगाया है ऑप्शन सी को, धामण को, तो ये बहुत ही सही उत्तर है। नेक्स्ट क्वेश्चन थर्टीन, rajasthan में शुष्क सागवान वन किन जिलों में पाए जाते हैं? 240 से 450 मीटर ऊंचाई वाले क्षेत्र, 130 से 200 मीटर ऊंचाई वाले क्षेत्र, 350 से 450 मीटर ऊंचाई वाले क्षेत्र या 450 मीटर से अधिक ऊंचाई वाले क्षेत्र। तो जल्दी से इसका आंसर देने की कोशिश करें क्योंकि क्वेश्चन जो है वो काफी करने हैं हमको। तो यहाँ पर सही आंसर है क्वेश्चन नंबर थर्टीन का ऑप्शन नंबर ए, 240 से 450 मीटर ऊंचाई वाले क्षेत्र। अगला देखिए फोर्टीन क्वेश्चन, अधिक सर्दी व पाला सहन न करने के कारण rajasthan के दक्षिण क्षेत्रों में विस्तार है, किससे संबंधित कथन है? तो किसका विस्तार है? सेलम का, सालर का, शीशम का या सागवान का? क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, सेलम, सालर, शीशम या सागवान। तो क्या आंसर सेलम है, सालर है, शीशम है या सागवान है? तो ऑप्शन नंबर डी सागवान is the correct answer. चलिए, तो अब तक आप लोग सही कर रहे होंगे, कुछ बच्चों के थोड़े गलत हो रहे हैं। क्वेश्चन फिफ्टीन है, सालर का पेड़ संबंधित सही कथन है। पैकिंग हेतु डिब्बे बनाने में उपयोगी है, गोंद का अच्छा स्रोत है, साढ़े चार सौ मीटर से अधिक ऊंचाई पर पाए जाते हैं या सभी कथन सत्य हैं। तो बहुत अच्छे से इन चारों ऑप्शन को देखना है। तो देखिए, क्वेश्चन paper बनाने में, test बनाने में काफी टाइम लगता है, ठीक है, तो बहुत ही ध्यान से देखना है। अगर किसी भी क्वेश्चन में प्रॉब्लम आती है तो कमेंट करिएगा, उसका सॉल्यूशन जो है वो बिल्कुल दिया जाएगा। सालर का पेड़ संबंधित सही कथन है, तो आंसर क्या है कि यह पैकिंग हेतु डिब्बे बनाने में उपयोगी है, गोंद का अच्छा स्रोत है, साढ़े चार सौ मीटर से अधिक ऊंचाई पर ये पाए जाते हैं। तो बिल्कुल सभी आंसर जो है इसके सभी जो ऑप्शन है सही हैं। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन 16, बिल्कुल कमर कस के बैठ जाइए, अभी तक आपने 15 क्वेश्चन complete कर लिए हैं। किस जिले का नाम वनस्पति के नाम से प्रेरित है? चलिए, जैसलमेर, बीकानेर, बांसवाड़ा या जालौर। तो ऐसा जिला जिसका नाम ही वनस्पति के नाम से प्रेरित है, वनस्पति के नाम पर रखा हुआ है, तो वो कौन सा जिला है? तो सही आंसर जो है क्वेश्चन नंबर 16 का वो क्या है? बांसवाड़ा, ठीक है, जो कि बाँस के नाम से रखा हुआ है। नेक्स्ट, rajasthan में खैर के वन किस जिले में स्थित नहीं है? गंगानगर में, सवाई माधोपुर में, झालावाड़ में या चित्तौड़गढ़ में? ये जो नहीं वर्ड है ये बहुत ही क्वेश्चन को गलत करवाता है, तो ये नहीं जो शब्द है इसको बहुत ही ध्यान से देखिएगा कि जो खैर के वन है वह किस जिले में स्थित नहीं है। कई बार हम एग्जाम में जल्दी से पढ़ते हैं कि rajasthan में खैर के वन किस जिले में स्थित है, नहीं को भूल जाते हैं और हमारा हो जाता है आंसर गलत, ठीक है। तो ऐसा नहीं करना है, यहाँ पर नहीं पूछा है तो आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर ए गंगानगर, ठीक है। इसका मतलब क्या है कि सवाई माधोपुर, झालावाड़ और चित्तौड़गढ़, यहाँ पर खैर के वन मिलते हैं। मिश्रित पर्णपाती वन rajasthan में कहाँ पाए जाते हैं? rajasthan के दक्षिणी पहाड़ी क्षेत्र में, विरल वन क्षेत्र व कम नमी वाले भाग में, विरल यानी जहाँ कम जनसंख्या, कम वन हो जहाँ। सी है rajasthan के दक्षिण पठारी भाग में, rajasthan के पर्वतीय क्षेत्र में। तो मिश्रित पर्णपाती वन rajasthan में कहाँ पाए जाते हैं?
तो यहाँ पर आंसर जो है वो आप लोग लगा रहे हैं, आंसर आ रहे हैं सभी बच्चों के। तो जिन्होंने याद किया है वो तो एकदम करेक्ट आंसर देते हैं। कुछ बच्चे सोचते हैं, कुछ तुक्के लगा ही देते हैं, तो तुक्के से तो कभी काम नहीं चला है। आंसर जो है वो बिल्कुल याद करने पर ही लगाया होगा आपने, rajasthan के दक्षिणी पठारी भाग में, ठीक है, पहाड़ी नहीं पठारी भाग में। वन नीति किस वर्ष घोषित की गई जिसके तहत 33% भूमि का वन होना अनिवार्य है? उन्नीस सौ चौरासी, अठारह सौ चौरानवे, उन्नीस सौ बावन या 1988। चलिए, तो बिल्कुल सोचना ही नहीं था। अब तक हमने 19 क्वेश्चन जो है वहां पहुंच गए हैं, हम क्वेश्चन नंबर 19 पर पहुंच गए हैं और ऐसा कुछ भी नहीं आया है अभी तक कि आपको सोचना पड़े, क्योंकि जिन्होंने याद किया है वो तुरंत आंसर देंगे और जिन्होंने नहीं किया है वो सोच में पड़ जाएंगे। तो यहाँ पर आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर सी उन्नीस सौ बावन। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन 20, भारत में वन्य जीवों के संरक्षण हेतु 15 जीव मंडल में शामिल नहीं है, नहीं है सिमलीपाल, नामदफा, नीलगिरी और दक्षिणी अंडमान। भारत में वन्य जीवों के संरक्षण हेतु 15 जीव मंडलों में शामिल नहीं है। तो सोचिए फटाफट से इसका सही आंसर क्या होगा। तो आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर डी दक्षिणी अंडमान। यहाँ पर वन्य जीवों के संरक्षण के लिए कोई जीव मंडल नहीं है। भारत में वन्य जीवों को संरक्षण प्रदान करने के लिए कितने राष्ट्रीय उद्यानों की स्थापना की गई है? पाँच सौ पैंसठ राष्ट्रीय उद्यान, नवासी राष्ट्रीय उद्यान, पंद्रह राष्ट्रीय उद्यान, पैंसठ राष्ट्रीय उद्यान। क्वेश्चन नंबर 21 के आगे अपना ऑप्शन लगाइए कि इसका सही उत्तर क्या है।
तो चलिए, सभी ने आंसर अपना लगाया है। इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर बी 89 राष्ट्रीय उद्यान। भारत के किस राष्ट्रीय उद्यान को विश्व विरासत में शामिल किया गया है? काजीरंगा जो असम में है, केवलादेव जो rajasthan में है, उपरोक्त तो दोनों ही है या इनमें से कोई नहीं? तो बहुत अच्छे से सोचकर लगाना है इसका आंसर। ये सोचिए reet का paper हो रहा है आपका और ये क्वेश्चन आपका आ गया उसमें, तो अब आप सही आंसर क्या लगाओगे? तो इसका जो सही आंसर होगा वो क्या होगा? बिल्कुल काजीरंगा जो असम में है और केवलादेव जो कि rajasthan में है, ये दोनों ही विश्व विरासत में शामिल हैं। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन 23, बांदीपुर राष्ट्रीय उद्यान किस राज्य में स्थित है? कर्नाटक में, मध्य प्रदेश में, ओडिशा में या तमिलनाडु में? तो थोड़ा सा आप भी अच्छे से पढ़कर ही फटाफट करिए क्योंकि क्वेश्चन काफी हैं। तो अभी हम क्वेश्चन नंबर 23 पर ही आए हैं। बांदीपुर राष्ट्रीय उद्यान किस राज्य में स्थित है? कर्नाटक, मध्य प्रदेश, ओडिशा और तमिलनाडु। तो यहाँ पर आंसर रहेगा ऑप्शन ए। ठीक है, तो काफी बच्चों के सही हैं, कुछ के गलत भी आ जाते हैं, कोई बात नहीं। क्वेश्चन 24 देखिए, मुकुंदरा हिल्स अभ्यारण्य rajasthan के किस जिले में स्थित है? मुकुंदरा हिल्स अभ्यारण्य rajasthan के किस जिले में स्थित है? कोटा में, अलवर में, जैसलमेर में या जोधपुर में? Option number A is right. Next देखिए क्वेश्चन नंबर 25, rajasthan राज्य का जैविक उद्यान कहाँ स्थित है? जयपुर में, जोधपुर में, बाड़मेर में या कोटा में? बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आपके एग्जाम में आने वाला क्वेश्चन है। फटाफट से बताइए rajasthan राज्य का जैविक उद्यान कहाँ स्थित है? जिस बच्चे के 40 में से 40 मार्क्स आते हैं और जब 10th क्लास की geography की जाएगी तो उसमें भी बिल्कुल जितने क्वेश्चन होते हैं उतने ही आंसर उसके सही होते हैं, तो उस बच्चे को बिल्कुल कोई नहीं रोक सकता है।
कि वह एग्ज़ाम क्रैक कर पाए। एग्ज़ाम तो क्रैक करेगा ही, इसके अलावा मार्क्स जो है वह भी काफ़ी अच्छे जो है वो लेगा। तो बिल्कुल RBSE की बुक को बिल्कुल बहुत अच्छे से बारीकी तरीके से आप लोग याद करिए, ध्यान करके पढ़िए। एग्ज़ाम आपका यहीं से बनता है, आप लोग यहीं से क्वालिफाई होंगे, इन्हीं को पढ़कर आप लोग टीचर बनेंगे, ठीक है। तो आंसर रहेगा Rajasthan राज्य का जैविक उद्यान जयपुर में है। नेक्स्ट देखिए 26 अंतर्राष्ट्रीय प्रकृति एवं प्राकृतिक संसाधन संरक्षण संगठन IUCN इसका मुख्यालय कहाँ है? कैलिफोर्निया, स्विट्जरलैंड, न्यूयॉर्क या शिकागो। तो जो बच्चे जो हैं RBSE की बुक के अलावा भी अलग से बुक पढ़ना चाहते हैं तो वो बिल्कुल पढ़िएगा। इसके लिए मैं बिल्कुल भी नहीं कहूँगी कि इनको ना पढ़ें, लेकिन जो चीज़ मैं आप लोगों को एग्ज़ाम क्रैक करने के लिए बोलती हूँ वो यही है RBSE की बुक। तो कई किसी बच्चे ने जैसे कि दो या तीन बार पढ़ी हुई है, फिर भी सभी आंसर जो है वह देने में सक्षम नहीं हो पाता है। उसका रीज़न यही है कि उसने बहुत ज़्यादा अच्छे तरीके से उनको डीप में जाकर नहीं पढ़ा है। तो बिल्कुल चैप्टर को पढ़ने के बाद क्वेश्चन आंसर लगाते हैं तो हमें बिल्कुल पता लगता है कि हमें वो चैप्टर कितना समझ में आया। तो यहाँ आंसर जो है वो राइट होगा स्विट्जरलैंड। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन 27, भारतीय वन अनुसंधान केंद्र कहाँ स्थित है? कोलकाता में, बेंगलोर में, देहरादून में या नागपुर में? तो क्वेश्चन 27 का आंसर ऑप्शन सी है देहरादून, ठीक है। तो क्वेश्चन 27 के आगे अपने आप को दें क्या एक नंबर। क्वेश्चन 28 है, नूतन जलोढ़ मृदा क्षेत्रों को किस नाम से जानते हैं? खादर क्षेत्र, बांगर क्षेत्र, तराई क्षेत्र या जलोढ़ क्षेत्र? तो यहाँ आंसर बिल्कुल लगभग बच्चों का सही है, ऑप्शन ए खादर। लाल रंग की मिट्टी जिसमें कंकड़ों की प्रधानता होती है कौन सी मिट्टी होती है? लेटेराइट मिट्टी, काली मिट्टी, लाल मिट्टी या इनमें से कोई नहीं?
तो आंसर जो है वो क्या रहेगा? बिल्कुल आंसर रहेगा लाल रंग की मिट्टी जिसमें कंकड़ों की प्रधानता होती है तो वो होती है लेटेराइट मिट्टी। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन थर्टी, मानसून शब्द किस भाषा से लिया गया है? उर्दू से, लैटिन से, संस्कृत से या अरबी से? तो सोचिए इसका सही आंसर, मानसून शब्द किस भाषा से लिया गया है? तो चलिए इसका आंसर तो फटाफट फटाफट आ रहा है, तो बिल्कुल आंसर जो है ऑप्शन डी ही है, अरबी भाषा से। ठीक है, अरबी भाषा के मौसम शब्द से। मानसून काल जिसे वर्षा काल भी कहते हैं, इसमें किस दिशा से आने वाली पवनें भारत में वर्षा करती हैं? उत्तर पूर्व से, दक्षिण पश्चिम से, दक्षिण पूर्व से या दक्षिण से? तो फटाफट से इसका सही आंसर जो है वो लगाइए। तो यहाँ पर राइट आंसर जो है आप लोगों ने लगाया ऑप्शन बी कि दक्षिण पश्चिम से दिशा से आने वाली पवनें भारत में वर्षा करती हैं। ठीक है, तो 90% वर्षा जो है वो इसी से होती है, दक्षिण पश्चिम दिशा से। नेक्स्ट देखिए, मानसून वापसी काल किस ऋतु से संबंधित है? ग्रीष्म ऋतु, शरद ऋतु, शीत ऋतु या वर्षा ऋतु? तो मानसून काल, मानसून काल किसे कहते हैं? वर्षा काल को ही कहते हैं। अब यहाँ पूछा है मानसून वापसी काल किस ऋतु से संबंधित है? तो बहुत ही आसान सा क्वेश्चन है और इसका आंसर जो है वो कोई भी गलत नहीं करेगा। बिल्कुल क्वेश्चन नंबर थर्टी टू के आगे सही आंसर जो है वो लिखिए, ऑप्शन ए सही है, बी है, सी है या डी है। तो यहाँ रहेगा ऑप्शन नंबर सी, सर्दी। ठीक है, शीत ऋतु। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन थर्टी थ्री, कितनी ऊंचाई पर सामान्यतः एक डिग्री सेंटीग्रेड तापमान कम हो जाता है? एक सौ तिरपन मीटर, एक सौ पैंसठ मीटर, एक सौ तिरसठ मीटर या एक सौ सत्तावन मीटर। कितनी ऊंचाई पर सामान्यतः एक डिग्री सेंटीग्रेड तापमान कम हो जाता है? तो आंसर क्या रहेगा?
बिल्कुल आंसर जो है आप लोगों ने लगाया ऑप्शन बी एक सौ पैंसठ मीटर। नेक्स्ट है क्वेश्चन 34, निम्न में से सही कथन है। ध्यान से पढ़िए, अक्षांश बढ़ने के साथ तापमान में कमी आती है, देशांतर बढ़ने के साथ तापमान में कमी आती है, अक्षांश घटने के साथ तापमान में कमी आती है या देशांतर घटने के साथ तापमान में कमी आती है। तो चलिए इसके लिए मैं आपको थोड़ा सा समय दूँगी, फटाफट से चारों ऑप्शन को ध्यान से पढ़िए। तो यहाँ पर ऑप्शन कौन सा रहेगा सही? ऑप्शन नंबर ए। जैसे जैसे ऊंचाई पर बढ़ते जाते हैं अक्षांश बढ़ने के साथ तापमान में कमी आती है। वहीं पर ऑप्शन सी जो है वह क्या है? बिल्कुल इसका अपोजिट है, यानी वह गलत है। और देशांतर, देशांतर की बात तो टेम्परेचर में होती ही नहीं। नेक्स्ट 35 है, मानसून पूर्व की स्थिति में उत्तर भारत में किस प्रकार का वायुदाब बनता है? उच्च वायुदाब, निम्न वायुदाब, उपरोक्त तो दोनों या इनमें से कोई नहीं। मानसून पूर्व की स्थिति में उत्तरी भारत में किस प्रकार का वायुदाब निर्मित होता है? तो इतना तो आप सभी जानते हैं कि उपरोक्त दोनों तो नहीं होंगे। तो यहाँ पर आपको ऑप्शन ए और बी इसमें से सही आंसर जो है वो बताना है। तो क्वेश्चन 35 का आंसर फटाफट से आ गए। तो यहाँ आंसर जो है सही रहेगा ऑप्शन नंबर बी, निम्न वायुदाब। नेक्स्ट देखिए 36 है, भारतीय साहित्य अनुसार आश्विन कार्तिक में कौन सी ऋतु होती है? बसंत ऋतु, शीत ऋतु, हेमंत ऋतु या शरद ऋतु। कोई भी क्वेश्चन जो है वो आपके RBSE की बुक के बाहर तो एक भी क्वेश्चन नहीं है और ऐसा बिल्कुल नहीं है जो आप लोगों ने नहीं पढ़ा है। तो क्वेश्चन नंबर 36 का आंसर क्या होगा? सही ऑप्शन जो है वो बताना है आपको, बसंत ऋतु, शीत ऋतु, हेमंत ऋतु या शरद ऋतु। तो यहाँ आंसर रहेगा सही शरद ऋतु।
किस ऋतु को भारतीय कृषि के लिए जीवनदायी ऋतु कहा जाता है? तो इसके तो ऑप्शन ही बताने की जरूरत नहीं है, इसका आंसर क्या होगा फटाफट से सोचिए। शीत ऋतु, ग्रीष्म ऋतु, शरद ऋतु या वर्षा ऋतु। तो भारतीय कृषि जो है वो किस पर निर्भर करेगी, कौन सी ऋतु पर निर्भर करती है? तो यहाँ पर बिल्कुल टाइम नहीं दूंगी, आंसर जो है वो क्या रहेगा? यदि आपने क्वेश्चन नंबर 37 का आंसर लगाया ऑप्शन डी वर्षा ऋतु, ठीक है, तो ये बिल्कुल करेक्ट है। दक्षिणी पश्चिमी मानसून के कारक हैं उत्तरी भारत में निम्न वायुदाब का बनना, हिंद महासागर में उच्च वायुदाब, उपरोक्त दोनों या इनमें से कोई नहीं। तो दक्षिण पश्चिमी मानसून का क्या कारण है? उत्तरी भारत में निम्न वायुदाब, हिंद महासागर में उच्च वायुदाब, उपरोक्त दोनों या इनमें से कोई नहीं। तो बिल्कुल इसका आंसर क्या होगा? आंसर रहेगा ऑप्शन सी, उपरोक्त दोनों, ठीक है, क्योंकि पवनें उच्च दाब से निम्न दाब की ओर चलती हैं। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन 39, भारत में शरद ऋतु में वायुदाब किस दिशा की ओर खिसकता है? दक्षिण से पश्चिम दिशा की ओर, उत्तर से दक्षिण दिशा की ओर, उत्तर से पश्चिम दिशा की ओर या दक्षिण से उत्तर दिशा की ओर। तो चलिए क्वेश्चन नंबर 39 का आंसर दीजिए। इसके बाद आपका लास्ट क्वेश्चन 40 रह गया है। तो क्वेश्चन की प्रैक्टिस करने पर ही आप लोगों को ये चीजें जो है वो याद रहेंगी। तो इतनी अच्छी से प्रैक्टिस जो है वो आपको और किसी चैनल पर नहीं मिल सकती। तो यहाँ आप लोगों को बिल्कुल RBSE की बुक में ही जो भी क्वेश्चन होते हैं उनके अकॉर्डिंग ही आप लोगों को यहाँ पर पढ़ाया भी जाता है और टेस्ट लिया जाता है। तो क्वेश्चन 39 का आंसर जो है वो बिल्कुल रहेगा ऑप्शन नंबर बी, उत्तर से दक्षिण दिशा की ओर। नेक्स्ट है आज का लास्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन 40, परंपरागत आधार पर rajasthan की जलवायु को परंपरागत आधार पर rajasthan की जलवायु को कितनी ऋतुओं में बांटा गया है? 3 ऋतु में, 6 ऋतु में, 4 ऋतु में या 5 ऋतुओं में?
तो आंसर क्या रहेगा? क्वेश्चन नंबर फोर्टी का आंसर क्या रहेगा? rajasthan की जलवायु को परंपरागत आधार पर तीन ऋतुओं में बांटा जाता है, ठीक है, सर्दी, गर्मी और बरसात, ठीक है। इस तरीके से आप लोगों ने याद किया होगा। तो ये आपका अंतिम प्रश्न था। आपको बताना है कि पहली बात कि आपने 40 में से कितने सही आंसर किए हैं, ये सभी को बताना है। और जितने ज़्यादा आप लोग इन टेस्ट में क्वेश्चन के आंसर दोगे, इतने ही ज़्यादा आप आपको ये चीज़ें जो है वो याद रहेंगी। तो चलिए अगले टेस्ट की सूचना जो है वो आप लोगों को मिल जाएगी। जिन बच्चों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, सब्सक्राइब करना है आपको, बेल बटन पर प्रेस करना है ताकि आपको मिल सके आने वाला नोटिफिकेशन। तो मिलते हैं इसी तरीके से तैयारी के साथ। Thank you.